यूट्यूब चैनल maths Mahan को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन की घंटी जरूर दबाएँ।
यूट्यूब चैनल maths महान को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन की घंटी जरूर दबाएं। Thank you.
Thank you. दोस्तों हमारे यूट्यूब चैनल maths mahan में आपका स्वागत है। आज हम आपको इस वीडियो में पक्षी और पशुओं पर आधारित सवाल बताने वाले हैं। इसके लिए मात्र आपको एक ट्रिक बताएंगे जिससे आप इस टाइप के सवाल आसानी से लगा सकते हैं। अगर दोस्तों हमारी ट्रिक आपको अच्छी तरीके से सीखना है तो आपको पूरे वीडियो में बने रहना होगा। चलिए बात करते हैं सवाल नंबर एक की। किसी चिड़ियाघर में कुछ खरगोश तथा कबूतर हैं, कुल सिरों की संख्या 50 तथा कुल पैरों की संख्या 160 है, कुल कबूतरों की संख्या ज्ञात करें। तो देखिए सबसे पहले करना क्या, अगर कबूतरों की संख्या निकालनी है दोस्तों तो आपको करना क्या होगा, कबूतरों की संख्या निकालने के लिए बस आपको ध्यान देना है कि जितने भी सिर हैं उसका डबल कर दीजिए, 50 का डबल आप कर दीजिए हो जाएगा 100, और माइनस आपको करना है पैरों की संख्या का आधा, 160 का आधा करेंगे तो दोस्तों आएगा 80, 100 में से 80 घटा देंगे तो निकल के आ जाएगा 20, यानी कबूतरों की संख्या जो होगी वो 20 निकल के आ जाएगी। अगर आपसे खरगोश की संख्या पूछे, किसकी संख्या पूछे, खरगोश की, अगर आपको खरगोश की संख्या दोस्तों निकालनी है तो आप करेंगे क्या, टोटल कितने पशु और पक्षी हैं 50, 50 में आप कबूतरों की संख्या अगर घटा दें 20 तो क्या निकल के आ जाएगा, खरगोश की संख्या निकल के आ जाएगी 30। तो ये हो गया दोस्तों इस सवाल का आंसर, यानी कबूतरों की संख्या 20 और खरगोश की संख्या हो गई 30। दोस्तों आपको समझ में आया होगा, आप इसे नोट कर लीजिए। फिर आपको सवाल नंबर 2 लगवाते हैं जिससे आपका कॉन्सेप्ट एकदम क्लियर हो जाए। देखिए दोस्तों सवाल नंबर 2, किसी चिड़ियाघर में कुछ खरगोश तथा कबूतर है, कुल सिरों की संख्या 180 तथा कुल पैरों की संख्या 420 है, कुल कबूतरों की संख्या ज्ञात करें। तो देखिए दोस्तों कबूतरों की संख्या निकालना है, सबसे पहले आपको करना क्या है, सिरों की संख्या का डबल कर देना है, 180 का डबल हो जाता है 360 और माइनस क्या कर देना है, पैरों की संख्या का आधा, 420 का आधा दोस्तों 210, 210 आप माइनस कर दीजिए, कितना आ जाएगा दोस्तों, जीरो में से जीरो घटा देंगे, छह में से घटा देंगे पांच, कितना बच जाएगा दोस्तों, यहाँ पे बचेगा तीन, तीन में से दो घटाएंगे कितना आएगा एक, यानी 150 हो जाएगा कबूतरों की संख्या। और अगर खरगोश की संख्या निकालनी है तो टोटल कितने हैं 180, 180 में से आप कबूतरों के घटा दीजिए संख्या 150, कितना आ जाएगा 30, यानी खरगोश की संख्या निकल के आ जाएगी 30 और कबूतरों की संख्या 150। ये हो गया दोस्तों इस सवाल का आंसर, आपको समझ में आया होगा, नोट कर लीजिए। बात करते हैं सवाल नंबर 3 की। ये सवाल नंबर 3, किसी चिड़ियाघर में कुछ खरगोश तथा कबूतर हैं, कुल सिरों की संख्या 280 तथा कुल पैरों की संख्या 820 है, कुल कबूतरों की संख्या ज्ञात करें। तो देखिए दोस्तों सबसे पहले क्या करना है, आपको सिरों की संख्या डबल कर देनी है, यानी 280 का हो जाएगा 560 और आपको माइनस कर देना है पैरों की संख्या का आधा, 820 का आधा दोस्तों होता है 410 आप 560 में से 410 घटाएंगे तो कितना आएगा? देखिए जीरो में से जीरो घटेगा जीरो, छः में से एक घटेगा पाँच और पाँच में से चार घटाएंगे एक, यानी 150 हो जाएगा कबूतरों की संख्या। अगर खरगोश की संख्या निकालनी है तो 280 में से आप घटा दीजिए 150, यानी कबूतरों की संख्या घटा दीजिए, खरगोश की संख्या निकल के आ जाएगी जीरो तीन और दो में से एक गया एक, एक सौ तीस हो जाएंगे खरगोश। ये हो गया दोस्तों इस सवाल का आंसर। उम्मीद करते हैं आपको समझ में आया होगा। अगर दोस्तों हमारी ट्रिक और तरीका आपको पसंद आया है तो आप हमारे चैनल को like, share और subscribe जरूर करें। साथ में बेल आइकन की घंटी दबाएं ताकि हमारे द्वारा जितने भी वीडियो डाले जाएं उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। फिलहाल दोस्तों आज इतना ही, इससे आगे मिलेंगे आपको हम अगले वीडियो में। Thank you.